हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RPF Constable/SI Exam 2024 में पूछा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जितने भी टॉपिक्स से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है, साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि RPF Constable/SI Exam 2024 में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में जीके जीएस व करंट अफेयर्स का अच्छा खासा वेटेज है, 50 क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, नीति निदेशक तत्व यानी डीपीएसपी का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पॉलिटी से दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, नीति निदेशक तत्व यानी कि डीपीएसपी का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? करेक्ट आंसर होगा आयरलैंड के संविधान से। अब क्वेश्चन आया हो दोस्तों, जो भारतीय संविधान में विदेशी स्रोत से लिए गए हैं प्रावधान, तो यहाँ पे हमारी सीट लगी हुई है। अगर इस सीट को आप लोग पूरी तरह से कवर कर लेते हैं तो जितने भी क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं ना आपके मिस होंगे और ना आपके कवर होंगे। ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन यानी विकल्प की कोई आवश्यकता नहीं है। एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी के साथ दोस्तों इस टॉपिक को हम लोग पूरी तरह से कम से कम समय में कंप्लीट करेंगे। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा, भारतीय संविधान में वर्णित विभिन्न प्रावधान निम्न देशों के संविधान से लिए गए हैं। नंबर एक पे चलते हैं, क्या है दोस्तों, ब्रिटेन के संविधान से। अब ब्रिटेन के संविधान से जितने भी प्रावधान लिए गए हैं सभी एक साथ दोस्तों कवर किए गए हैं। ध्यान दीजिएगा, आपके एग्जाम में यहाँ से बराबर क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ब्रिटेन के संविधान से। सबसे पहले संसदीय शासन पद्धति मोस्ट इंपॉर्टेंट, विधि का शासन मोस्ट इंपॉर्टेंट, मंत्रिमंडलीय प्रणाली, एकल नागरिकता आप लोग जानते हैं बार बार पूछा जाता है, द्विसदनीय प्रणाली, विधायी प्रक्रिया और संसदीय विशेषाधिकार ब्रिटेन के संविधान से लिए गए हैं। सारी चीज़ें ध्यान रखेंगे। इसमें जो मोस्ट इंपोर्टेंट आपके एग्जाम में पूछा जाता है, संसदीय शासन पद्धति, विधि का शासन और एकल नागरिकता, तीनों पे पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। एक एक क्वेश्चन की कीमत आप लोग जानते हैं। अगला है अमेरिका के संविधान से देखेंगे तो उद्देशिका का विचार, न्यायिक पुनर्विलोकन और न्यायपालिका की स्वतंत्रता, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट। न्यायिक पुनर्विलोकन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता तथा मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट्स आप लोग जानते हैं, सुपर हो जाता है आप लोगों के एग्जाम के लिए, बराबर पूछा जाता है। उसके अलावा है उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति पर महाभियोग और उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाए जाने के उपबंध आदि अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। तो इसमें ध्यान रखेंगे उद्देशिका का विचार, न्यायिक पुनर्विलोकन मोस्ट इंपॉर्टेंट और मूल अधिकार, ये बराबर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखेंगे आयरलैंड के संविधान से, तो नीति निदेशक तो सबसे पहले ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा क्वेश्चन था, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति भी आयरलैंड के संविधान से ली गई। इसके अलावा राज्यसभा में जो कुछ सदस्यों का नामांकन किया जाता है, ये सारे प्रावधान आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। स्मार्ट स्ट्रेटजी के साथ दोस्तों हम कवर कर रहे हैं, यहाँ पे ऑप्शन यानी विकल्प रखेंगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला पॉइंट है दोस्तों कनाडा के संविधान से देखेंगे तो संघीय व्यवस्था मोस्ट इंपोर्टेंट, राष्ट्रपति द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति, उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णयन, अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये सारे प्रावधान कनाडा के संविधान से लिए गए हैं। तो इसमें संघीय व्यवस्था, राष्ट्रपति द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति और अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, ये प्रावधान दोस्तों कनाडा के संविधान से लिए गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से देखेंगे तो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त जो बैठक कराई जाती है, उद्देशिका की भाषा, व्यापार वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता तथा समवर्ती सूची मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग जानते हैं, ये प्रावधान ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला पॉइंट है दोस्तों हमारा जापान के संविधान से देखेंगे तो इसमें दोस्तों विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के लिए एक प्रावधान आप लोग ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि जापान के संविधान से लिया गया है। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से संविधान संशोधन की जो व्यवस्था है, यानी आर्टिकल 368 मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। यही एक प्रावधान है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। रूस यानी पूर्व सोवियत संघ के संविधान से देखेंगे तो मूल कर्तव्य आप लोग जानते हैं 51 ए जिसमें प्रावधान किया गया है आर्टिकल में, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। मूल कर्तव्य आप लोग जानते हैं, बराबर पूछा था कि किस देश के संविधान से लिया गया है, तो रूस यानी पूर्व सोवियत संघ के संविधान से। इसके अलावा प्रस्तावना में जो शब्द रखे गए हैं सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक, ये प्रावधान दोस्तों सोवियत संघ के संविधान से लिए गए हैं। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे, एक एक क्वेश्चन की कीमत आप लोग जानते हैं। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान देंगे चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है, लेकिन हम लोग सबसे पहले RPF Constable और SI Exam 2024 के बारे में बात करेंगे, जिसका यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। दोस्तों इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है 50 क्वेश्चन का बेट है, जिसमें आपका पूरा जीके आएगा, हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा विविध का चैप्टर आएगा जो कि आपके ट्रेंडिंग में रहता है। इसके अलावा आपका जीएस यानी जनरल साइंस और करंट अफेयर्स, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए प्रिपेयर किया जा रहा है। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहाँ पे आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। सेकंड पीडीएफ हमारा बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का कंबाइन लगा हुआ है। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम आपका पूरा जीके आएगा, आपका पूरा जीएस आएगा, आप जानते हैं अच्छा खासा वेटेज है जीएस का भी आपके एग्जाम में, करंट अफेयर्स आएगा, उसके अलावा बिहार स्पेशल में आपका स्टेटिक और करंट, इन सब के पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया है। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। यहाँ पे second PDF UP police constable exam 2024 का लगा हुआ है, जिसमें आपका पूरा जीके आप जानते हैं, सभी टॉपिक्स आपका पूरा विविध आएगा, आपका पूरा जनरल साइंस और करंट अफेयर्स। बिहार स्पेशल में चले जाए दोस्तों, यूपी स्पेशल में जाए तो स्टेटिक व करंट, इसके अलावा सामान्य हिंदी को भी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कवर किया गया है। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। लास्ट पीडीएफ हमारा एसएससी सीपीओ एसआई एग्जाम 2024 का लगा हुआ है, ये भी हम सभी लोगों को दे रहे हैं। दोस्तों मैं कहना चाहूँगा जितने लोग पीडीएफ ले चुके हैं, ले रहे हैं, आप अच्छे खासे ढंग से इन पर काम करें, रिवीजन जरूर करें, हो सके तो आप प्रिंट आउट निकलवाने का प्रयास करें, उसके बाद में उसका दोस्तों पंच करें और अंडरलाइन लगा के स्टडी करें। अगर आप इतना कर लेते हैं बिना इधर उधर भटके, कम से कम समय में आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छे खासे ढंग से कंप्लीट हो जाती है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या लगा हुआ दोस्तों, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बौद्ध धर्म से आया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, बौद्ध धर्म से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उन सभी प्रश्नों को हम लोग एक सीट के जरिए कवर करेंगे। नीचे हमारी सीट लगी हुई है। क्वेश्चन रखा गया है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? करेक्ट आंसर होगा सारनाथ में। कहाँ पे? सारनाथ में। अब चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट की ओर चलते हैं हम लोग। पहला पॉइंट है दोस्तों, गौतम बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के निकट लुम्बनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। इस पॉइंट से पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। हर सेंटेंस से कई क्वेश्चन निकलते हैं जो कि आपके एग्जाम में बराबर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, उनतीस वर्ष की अवस्था में इन्होंने गृह त्याग दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। कहीं कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करने हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया, जिसे धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है। वो सारे क्वेश्चन कवर कर लिए जाते हैं हमारे क्वेश्चन के अंतर्गत जो टॉपिक हम रखते हैं, और उसी में से दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते रहते हैं, रिपीट होते रहते हैं। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिया था। किस भाषा में? पाली भाषा में। ये भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं दोस्तों, आपको कमेंट करने होंगे जो हमारा जैन धर्म यानी महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे, आप लोगों को कमेंट करके बताने हैं। और कमेंट जरूर कीजिए, जोड़ने का प्रयास कीजिए दोस्तों। ऐसा ना कीजिए आप लोग किसी भी चैनल के किसी भी वीडियोस को ओपन कीजिए, एक मिनट देखिए, दो मिनट देखिए, स्किप कर दीजिए, या बस एक टॉपिक पकड़ लें उसी को पकड़े हुए हैं। आप पॉलिटी कवर करें, बस पॉलिटी, ऐसा ना करें। आप अपने पूरे पाठ्यक्रम को दोस्तों पूरी तरह से प्रिपेयर रखें, और जब भी आप लोग दोस्तों प्रिपरेशन करें, आप देखें कि वो सारे टॉपिक्स जहाँ जहाँ से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे हमारे पूरी तरह से कंप्लीट कराए जा रहे हैं, नहीं कराए जा रहे हैं। अगर नहीं कराए जा रहे हैं तो फिर हम दिशाहीन चल रहे हैं और इसी प्रिपरेशन का कोई मतलब नहीं निकलने वाला है। तो जोड़ने का प्रयास करें, अपने पूरे पाठ्यक्रम को ध्यान में रखें जो कि हमारे पीडीएफ में पूरी तरह से कवर किया जाता है। और जब भी आप प्रिपरेशन करें, कहीं से भी करें, ऑनलाइन करें, ऑफलाइन करें, अपने पूरे पाठ्यक्रम को दोस्तों फोकस रखें और देखें कहाँ से हमारे क्वेश्चन कवर हो रहे हैं, कहाँ से भी नहीं कवर हो रहे हैं, और उन सबको कवर करने का प्रयास करें। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट है, महापा महात्मा बुद्ध ने मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनारा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में शरीर त्याग दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब बौद्ध धर्म की जो चार महासंगीतियां हैं, आप लोग जानते हैं क्वेश्चन बराबर बनते हैं, उनको कवर करेंगे। बौद्ध धर्म की चार महासंगीतियों का आयोजन ध्यान से देखिएगा, ये क्या कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करने हैं। सबसे पहले प्रथम बौद्ध संगीति, इसका आयोजन हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, कहाँ पे? राजगृह में। किसके शासनकाल में? तो अजातशत्रु के। कैसे भी करें, कोई ट्रिक लगाएं, बार बार रट्टा मारें, या फिर पीडीएफ लेकर अंडरलाइन स्टडी करें, कुछ भी करें दोस्तों, आप लोगों को ये सारे पॉइंट्स याद रखने होंगे, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड पॉइंट्स हैं, आपके एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है। नेक्स्ट है द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन, जो कि तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, कहाँ पे? वैशाली में, कालाशोक के शासनकाल में हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों ती, तृतीय बौद्ध संगीति मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप लोग जानते हैं, बराबर क्वेश्चन बनता है। ये हुआ था दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में, कहाँ पे? पाटलिपुत्र में, अशोक के शासनकाल में। और लास्ट है चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन ईसा की प्रथम शताब्दी में कुंडलवन में कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। लास्ट पॉइंट यहाँ से देखेंगे ताकि एक टॉपिक हमारा कंप्लीट हो सके। दोस्तों त्रिपिटक बौद्ध ग्रंथों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, बार बार पूछा था, आप लोग जानते हैं त्रिपिटक किससे संबंधित है, तो बौद्ध धर्म से। इसके तीन खंड है, ये भी ध्यान रखिएगा, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। अगर क्वेश्चन पलट दिया जाए निम्न में से कौन सा त्रिपिटक का खंड नहीं, तीन ऑप्शन एक अलग दे दिया जाए, ऐसे में अगर आप तीन पिटक के नाम याद नहीं रखते तो इससे क्वेश्चन आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे, यहाँ तुक्का कोई काम नहीं करेगा। लास्ट पॉइंट है, गौतम बुद्ध को एशिया के ज्योतिपुंज यानी लाइट ऑफ एशिया के तौर पर भी जाना जाता है, इस पॉइंट से भी प्रिपेयर रहेंगे। पीडीएफ के बारे में बात हो चुकी है। बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का कंबाइन है। RPF constable S exam 2024, SSC CPO SI exam 2024 और यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या लगा हो दोस्तों, संविधान के किस संशोधन द्वारा पंथ निरपेक्ष शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया? क्वेश्चन कहाँ से आया? जो महत्वपूर्ण संविधान संशोधन है। अब सबसे पहले हम पंथ निरपेक्ष ये कहाँ से लिया गया सब कुछ कवर करेंगे। पूरा महत्वपूर्ण जितने संविधान संशोधन से क्वेश्चन बनते हैं इसी सीट में हम लोग पूरी तरह से कवर करने वाले हैं। देखिएगा कम से कम एक क्वेश्चन के जरिए हमारे सिलेक्टेड सौ क्वेश्चन एक साथ कवर होंगे। क्वेश्चन रखा गया है, संविधान के किस संशोधन द्वारा पंथ निरपेक्ष शब्द भारतीय संविधान में जोड़ा गया? करेक्ट आंसर होगा वो बयालीसवां संविधान संशोधन है जो कि 1976 में किया गया था। ये 76 भी ध्यान रखें, हम यहाँ डालते हैं, इसका कुछ अर्थ है, मतलब है। डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में। आप जानते हैं हाईलाइटेड है मिनी संविधान, लघु संविधान, इसको बहुत सारे नाम से जाना जाता है, संविधान का मैग्ना कार्टा, सब कुछ कवर करने जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। अब ये किस सेंटेंस से देखिए कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बनते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पंथ निरपेक्ष शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में जोड़ा गया। इसी संशोधन अधिनियम के तहत समाजवादी और अखंडता शब्द भी जोड़े गए, यानी तीन शब्द जोड़े गए थे। बराबर क्वेश्चन यहाँ से बनता है, तीनों को रट डालिएगा। इसके अलावा बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के आधार पर संविधान में 10 मूल कर्तव्यों को भी जोड़ा गया था। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, जिसका उन्हें भारतीय संविधान के भाग चार ए और अनुच्छेद इक्यावन का में है। छियासवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा एक मूल कर्तव्य बढ़ा दिया गया, तब से वर्तमान में टोटल मूल कर्तव्यों की संख्या 11 है। सब पॉइंट से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। पहले थोड़ा सा नोट देखिए आगे हम आप लोग क्या दोस्तों, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा संविधान में कई बदलाव हुए, हम लोगों ने देखा। इसी कारण दोस्तों इसे मिनी संविधान या लघु संविधान या संविधान का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। ये भी डायरेक्ट पूछा जाता है। तो बयालीसवां संविधान संशोधन है, ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट है, भारतीय संविधान में वर्णित मूल अधिकार जो हमारा क्वेश्चन बन गया है यूएसए के संविधान से, वह मूल कर्तव्य रूस यानी पूर्व सोवियत संघ के संविधान से लिया गया है। इस पॉइंट से भी प्रिपेयर रहेंगे। दो बार हम लोग इनका रिवीजन भी कर लिए। अब एक्स्ट्रा फैक्ट में चलिए, जहाँ से महत्वपूर्ण संविधान संशोधन को हम लोग एक साथ कवर करेंगे। ये सीट हमारी पूरी तरह से आपके एग्जाम के लिए यूजफुल है, ध्यान दीजिएगा। एक्स्ट्रा फैक्ट हमारा लगा हुआ है। भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण संशोधन, अब जितने इंपॉर्टेंट हैं सब कवर हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों पहला संशोधन जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, कौन सा कब हुआ था इसमें भी ध्यान रखिएगा। इसमें क्या प्रावधान किया गया, इस संशोधन के द्वारा नौवीं अनुसूची को संविधान में शामिल किया गया। हम लोग जानते हैं मूल संविधान में आठ अनुसूची थी, नौवीं अनुसूची प्रथम संशोधन द्वारा जोड़ी गई जो कि 1951 में किया गया था। नेक्स्ट है इक्कीसवां संशोधन जो कि उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। इस संशोधन के द्वारा आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को जोड़ा गया। तो किस अनुसूची में भाषाओं का वर्णन है, डायरेक्ट पूछा जाता है। तो दोस्तों आठवीं अनुसूची है। वर्तमान में कितनी भाषाएं इसमें शामिल हैं, बाईस हैं, ध्यान रखिएगा। चौबीसवां संशोधन देखेंगे जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था। इस संशोधन के द्वारा संसद को मौलिक अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन का अधिकार दिया गया। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, चौवालीसवां संशोधन जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। इस संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर एक विधिक अधिकार यानी एक कानूनी अधिकार बना दिया गया और अनुच्छेद तीन सौ का में जोड़ दिया गया। तो किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर एक विधिक अधिकार यानी कि कानूनी अधिकार बना दिया गया, ये भी क्वेश्चन डायरेक्टली बनता है। वर्तमान में संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है, तो एक विधिक अधिकार है, एक कानूनी अधिकार है और ये वर्तमान में आर्टिकल तीन सौ का के अंतर्गत आता है। और यह दोस्तों चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा मूल अधिकार से हटा दिया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है बावनवां संशोधन जो कि उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। इस संशोधन के द्वारा संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई। तो पहली अनुसूची पहले संशोधन द्वारा, नौवीं अनुसूची और दोस्तों दसवीं अनुसूची बावनवें संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर के द्वारा जोड़ी गई थी। इसके अलावा इसी संशोधन द्वारा राजनीतिक दल बदल पर कानूनी रोक लगाने की चेष्टा की गई। कौन सी दोस्तों, बावनवां संशोधन उन्नीस सौ पचासी के अंतर्गत। नेक्स्ट है छप्पनवां संशोधन जो कि उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। इस संशोधन के द्वारा गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। सिलेक्टेड क्वेश्चन है, आप लोग जानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इकसठवां संशोधन देखेंगे जो कि उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। इस संशोधन के द्वारा मताधिकार के लिए न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अट्ठारह वर्ष कर दी गई। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा था, आप लोग जानते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, पैंसठवां संशोधन देखेंगे जो कि उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। इसके द्वारा अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग के गठन की व्यवस्था की गई। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। पैंसठवां संशोधन है। उनहत्तरवां संशोधन देखेंगे। इस संशोधन के द्वारा दिल्ली का नाम राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र दिल्ली किया गया। तो दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी किस संशोधन के द्वारा बनाया गया, उनहत्तरवां है, ध्यान रखेंगे, बार बार पूछा था, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। थोड़े और इंपॉर्टेंट रह गए हैं, उनको भी हम लोग कवर करेंगे। क्या क्या है दोस्तों, इक्यानवा देखेंगे जो कि दो हज़ार तीन में हुआ था। इसके द्वारा दल बदल संबंधी कानून में संशोधन किया गया। इसमें स्पष्ट किया गया कि एक तिहाई सदस्य एक साथ दल बदल नहीं कर सकते। अगला पॉइंट देखिएगा, इस संशोधन के द्वारा मंत्रिमंडल का आकार भी सीमित कर दिया गया। किसी भी मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं हो सकती। सेंटेंस याद रखेंगे तो यहाँ से क्वेश्चन मिलेंगे। 15% से अधिक नहीं हो सकती, कैसे भी घुमा जाए ये ध्यान रखेंगे क्वेश्चन का आंसर आप। हालांकि किसी भी कैबिनेट सदस्यों की संख्या 12 से कम नहीं होगी, ये भी प्रावधान किया गया। अगला बावनवां संशोधन देखेंगे जो कि 2003 में किया गया था। इस संशोधन के द्वारा संविधान की आठवीं अनुसूची में चार भाषाओं मैथिली, डोगरी, बोडो और संथाली जोड़ा गया और टोटल भाषाओं की संख्या 22 हो गई। किस संशोधन द्वारा? बावनवां। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग दोस्तों एक सौ इक्यावन, इसको करंट भी से भी रिलेट कर लेंगे हम लोग। एक सौ इक्यावन संशोधन है जो कि 2016 में किया गया। संविधान के एक सौ इक्यावन संशोधन अधिनियम के द्वारा वस्तु एवं सेवा कर आप लोग जानते हैं जीएसटी को लागू करके अप्रत्यक्ष कर प्रणाली के सरलीकरण की व्यवस्था हासिल की गई। जीएसटी ने वस्तुओं और सेवाओं पर विभिन्न करों के कर में समेकित कर दिया, जिससे आपूर्ति श्रृंखला में कराधान सरल हो गया। एक सौ दो देखेंगे, इसके द्वारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और लास्ट देख लेंगे एक सौ अट्ठाईसवां जो कि अपडेटेड है, 2023 में किया गया है। हाल ही में लोकसभा और राज्यसभा दोनों ने महिला आरक्षण बिल विधेयक 2023 आप लोग सुने हैं, जो कि एक सौ अट्ठाईसवां संवैधानिक संशोधन विधेयक अथवा नारी शक्ति वंदन अधिनियम इसका वास्तविक नाम है, पारित किया गया। यह विधेयक लोकसभा और राज्य विधानसभाओं, इसके अलावा दिल्ली विधानसभा में महिलाओं के लिए एक तिहाई, ये ध्यान रखेंगे, सीटें आरक्षित करता है। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे तो यहाँ से क्वेश्चन ना मिस होंगे ना ही गलत होंगे। एक एक क्वेश्चन की कीमत आप लोग जानते हैं। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा प्रवीण सूद। क्वेश्चन कहाँ से आया? करंट से आया हुआ है। तो करंट के मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों को एक साथ कवर करेंगे। सारे ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों जो कि आपके एग्जाम में भर भर के पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन से। करंट के क्वेश्चन क्या दोस्तों, भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? तो अनिल चौहान है। नेक्स्ट, नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर होगा नरगिस मोहम्मदी को। अगला है अर्थशास्त्र में देख लेंगे के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो क्लाडिया गोल्डिन को। आप लोग पूरी तरह से रिवाइज करेंगे, जितने लोग पीडीएफ लिए हैं अच्छे खासे ढंग से दोस्तों आप लोग प्रिपरेशन करने का प्रयास करेंगे ताकि कोई भी क्वेश्चन हमारा मिस ना हो एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित नॉर्मन ई बोरलाग पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर स्वाति नायक को। नेक्स्ट है, हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। नेक्स्ट है, वर्ष 2021 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? गीता प्रेस गोरखपुर को। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। नेक्स्ट है, S F F under sixteen football championship 2023 का खिताब किसने जीता? तो भारत ने जीता है। नेक्स्ट, एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश की टीम ने जीता? तो जर्मनी ने जीता है। ये सिलेक्टेड क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश की टीम ने जीता? जर्मनी ने। और इसी के साथ देख लेंगे एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की उपविजेता टीम तो बेल्जियम रही। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एन एच आर सी के नए अध्यक्ष कौन बने? अरुण कुमार मिश्रा है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि एन टी ए, आप लोग नाम सुने होंगे, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो कि बहुत सारे एग्जाम्स को कंडक्ट करवाती है। पूछा जा रहा है कि नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो सुबोध कुमार हैं। अगला है, संघ लोक सेवा का आप लोग जानते हैं। यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने? डॉक्टर मनोज सोनी हैं। वह केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई के नए निदेशक कौन बने? प्रवीण सूद हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन था जिसके जरिए हम लोग करंट के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को एक साथ कवर कर रहे हैं। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दोस्तों हमारा, जर्मन शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? सलमान रुश्दी को। नेक्स्ट है 2023 में लीपजिंग बुकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? मारिया स्टेपानोवा को। वहाँ बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को। आगे बढ़ते हम लोग, चार क्वेश्चन एक साथ लगा हुआ, ध्यान देंगे, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करने, इसलिए एक साथ हम क्वेश्चन को सेट किए हैं। पहला क्या है, मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज किसे पहनाया गया? तो माधुरी पटेल को। अगला है मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? प्रियन सेन ने। अगला है फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? नंदिनी गुप्ता ने। और मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता? सन्निस पलासियोस ने। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग, अगला क्वेश्चन है Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर पैगी मोहन को। वह तीन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय संगीतकार कौन है? तो रिक्की केज हैं। नेक्स्ट, वर्ष 2023 में लोकमान्य तिलक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? किसे दिया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। वह वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा? तो एक सौ छब्बीसवें स्थान पर। नेक्स्ट देखेंगे, हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा? एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर। ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने। विंबलडन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? कार्लोस अल्कारेज ने। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा? तो एक सौ इकसठवें स्थान पर। पूरी तरह से इन करंट के प्रश्नों से आप लोग अपडेट रहेंगे। चलते हैं आगे हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या लगा दोस्तों, ध्यान देंगे आप लोग। क्वेश्चन है हमारा, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा ज्योतिबा फूले ने। सिलेक्टेड क्वेश्चन आप लोग जानते हैं, स्टेटिक से आया हुआ है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारे सभी टॉपिक्स है जहाँ से क्वेश्चन बनने हैं, चाहे हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमिक्स हो, आपका दोस्तों जियोग्राफी हो, आपके सारे विविध के चैप्टर्स हो, आपका जीएस एन जनरल साइंस हो, के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को एक साथ कवर करेंगे। ऐसे क्वेश्चन है जो कि हाईलाइटेड हैं, आपके सभी उन एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं, जिनका ट्रेंड ईजी टू मॉडरेट है। चलिए शुरू करते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन से। ध्यान दीजिएगा एक एक क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, शंभू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? करेक्ट आंसर होगा कथक से। नेक्स्ट, गोविंद स्वामी पिल्लई का संबंध किस वाद्ययंत्र से है? वायलिन से। अगला है, कजरी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश का। नेक्स्ट, बाउल किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? पश्चिम बंगाल का। नेक्स्ट, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? गोदावरी। ध्यान रखेंगे। जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्ययंत्र से? तबला से। अगला है, राज्यसभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है दोस्तों हमारा क्वेश्चन, महान्यायाधीश मोस्ट इंपॉर्टेंट की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? 76। ध्यान रखेंगे, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ने कहा जाता है, यानी भारत का प्रथम विधि अधिकारी महान्यायवादी। अगला है, पुलिस व्यवस्था की सूची का विषय राज्य सूची का विषय है। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? उदयन ने। अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? जेम्स प्रिंसेप ने। अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। सुपर क्वेश्चन है। चरक किसे, किसके दरबार का प्रसिद्ध चिकित्सक था? कनिष्क के। तृतीय बौद्ध संगीति हम लोग पहले ही बात कर चुके हैं। का आयोजन किसके शासनकाल में किया गया? अशोक के। बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? राजराज प्रथम ने। सिजदा एवं पाबोस प्रथा किसने चलवाई? बलबन ने। अस्थायी सेना की प्रथा किसने प्रारंभ की? अलाउद्दीन खिलजी ने। अष्टदिग्गज किसके दरबार में रहते? कृष्णदेव राय के। और विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो हम्पी से। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है दोस्तों? कबीर के उपदेशों का संग्रह है तो वीजक है। अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? शंकराचार्य। हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? गुलबदन बेगम ने। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? सासाराम बिहार में। अकबर नामा की रचना किसने की थी? अबुल फजल ने। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने। भारत में मनसबदारी प्रथा किसने प्रारंभ की? अकबर ने। सहायक संधि किसने लागू की थी? लॉर्ड वेलेजली ने। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया? लॉर्ड लिटन ने। दस मई अठारह सौ सत्तावन को सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? मेरठ से। सत्यार्थ प्रकाश किसकी कृति है? स्वामी दयानंद सरस्वती की। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा? अभिनव भारत मोस्ट इंपोर्टेंट के संस्थापक कौन थे? करेक्ट आंसर होगा वी डी सावरकर। गणपति एवं शिवाजी उत्सव किसने प्रारंभ किया? करेक्ट आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक ने। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दोस्तों हमारा? टिहरी बाँध परियोजना। अब बाँध से आओ तो इसको कवर करेंगे। टिहरी बाँध परियोजना किस नदी पर स्थित है? भागीरथी। व इडुक्की परियोजना किस नदी पर संचालित है? पेरियार नदी। ओजोन परत किस मंडल में स्थित है? समताप मंडल में। मौसम संबंधी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं? क्षोभ मंडल में। नरसिंहम समिति का संबंध किससे? बैंकिंग सुधार से। वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में? 280 में। नेक्स्ट, राष्ट्रीय विकास परिषद यानी एनडीसी की स्थापना कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ बावन में। सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक की रचना किसने की थी? भास्कराचार्य ने। गीतांजलि के रचनाकार कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर। साकेत की रचना किसने की थी? मैथिली शरण गुप्त ने। भारत सरकार, भारत किस प्रकार की अर्थव्यवस्था का उदाहरण है? मिश्रित अर्थव्यवस्था आप लोग जानते हैं। सत्रिया किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? असम का। कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया था? विज्ञान के क्षेत्र में। और बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया था? तो साहित्य के क्षेत्र में। दोनों क्वेश्चन एक साथ सेट किया गया, दोनों सिलेक्टेड हैं, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्या है दोस्तों हमारा? पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया था? तो पत्रकारिता। दोनों तीनों ध्यान रखेंगे। बुकर पुरस्कार विज्ञान, ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में और दोस्तों पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में। संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल होता है। किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो विटामिन के है। नेक्स्ट, हड़प्पा कालीन स्थल लोथल किस नदी के तट पर स्थित था? भगवा नदी। अगला है, कालिदास किसके दरबार में रहते थे? करेक्ट आंसर होगा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। नेक्स्ट, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा दंती दुर्ग ने। सेकंड लास्ट क्वेश्चन, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। और रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा स्वामी विवेकानंद ने। किसने? स्वामी विवेकानंद ने।
तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.